नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो का टॉपिक है what is dual source energy meter. दोस्तों आज के इस वीडियो में जो हमारे घर में नॉर्मली energy meter लगे होते हैं और जो dual source energy meter होता है, दोस्तों आप दोनों चीज़ दोनों energy meter फिगर में आप देख रहे होंगे। दोस्तों जो नॉर्मल जो हमारे घरों में लगा होता है energy meter और या फिर जो industry में यूज होते हैं dual source energy meter, उन दोनों में क्या अंतर होता है, इसका नाम dual source energy meter क्यों होता है, आज के इस वीडियो में यही समझेंगे। और दोस्तों इससे क्या फ़ायदे हैं नॉर्मल energy meter जो हमारे घरों में यूज होता है और dual source energy meter में क्या फ़ायदे होते हैं, दोस्तों आज के इस वीडियो में सब कुछ डिस्कस करेंगे। और अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि dual source energy meter क्या होता है, ये कैसे वर्क करता है, इसमें हम क्या-क्या चीज़ें चेक कर सकते हैं, तो दोस्तों आप बड़े ही आसानी से बता सकते हैं ये वीडियो देख करके। और अगर आपको इसका कनेक्शन जानना है तो आप मुझे कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपको इसका कनेक्शन कैसे होता है मैं आपको इसके ऊपर वीडियो भी बना के लाऊंगा। दोस्तों आप कमेंट ज़रूर करिएगा dual source energy meter का कनेक्शन कैसे करें, ठीक है। तो दोस्तों जो नॉर्मल मीटर होता है दोस्तों, जो घरों में energy meter लगे होते थे वो दो प्रकार के आते थे। एक तो आता था एनालॉग जो पहले लगे होते थे, और जो अब लगे होते हैं वो डिजिटल। और दोस्तों अब जो लेटेस्ट में आया है वो प्रीपेड होता है, प्रीपेड energy meter आता है, ठीक है। एनालॉग जो होता था वो पहले लगता था, जिसमें घड़ी प्रकार की एक सुई होती थी, ऐसे ऐसे, इसमें सुई ऐसे ऐसे, इसमें रीडिंग बने होते, इसमें रीडिंग लिख के आता था। जो डिजिटल है वो digital energy meter है, मतलब उसमें आप उसमें डिजिटल हो गया, वो एनालॉग नहीं है। और जो प्रीपेड है वो दोस्तों प्रीपेड आपको यूपी में आपको हर घर में लगा हुआ मिल जाएगा। प्रीपेड में दोस्तों क्या होता है, इस पर मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन मैं आपको जानकारी को थोड़ा सा बता देता हूँ। प्रीपेड energy meter में क्या होता है, जैसे कि अपना आपका फ़ोन होता है, उसमें जब तक पैसा रहेगा तब तक आपका फ़ोन काम करेगा, इनकमिंग आउटगोइंग आपका चलता रहेगा। पैसा जैसे ख़त्म हो जाएगा उसी दिन से ये बंद हो जाएगा, ठीक है। उसी हिसाब से तो प्रीपेड होता है, जिस जब तक इसमें पैसा रहेगा, वैलिडिटी रहेगी, तब तक आप तो आपको बिजली आएगी। अगर आपका पैसा बारह बजे रात को ख़त्म हो गया तो बारह बजे रात में बिजली कट जाएगी। जैसे ही आप रिचार्ज करेंगे तुरंत आपकी बिजली आ जाएगी। ये तो दोस्तों हो गए घर में जो यूज होते हैं। अब dual source energy meter क्या होता है दोस्तों, dual source energy meter का मतलब होता है कि इसमें आप डुअल दो चीज़ें आप इसका के डब्ल्यू एच नोट कर सकते हैं। जो एनालॉग आते हैं, डिजिटल आते हैं, प्रीपेड आते हैं। इसमें दोस्तों आप के डब्ल्यू एच और के वी ए एच आपका रीडिंग आता है। अगर आपने बिजली का बिल पढ़ा होगा दोस्तों, मैं इस पर वीडियो बना चुका हूँ, के वी के डब्ल्यू एच और के वी आर एच क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं। तो जो ये घर में जो energy meter लगे होते हैं। इसमें के डब्ल्यू एच और के वी ए एच हम चेक करते हैं, देखते हैं, उसकी रीडिंग लेते हैं। जो बिजली विभाग वाले होते हैं वो इसी बेस पर बिजली का बिल बनाते हैं, के डब्ल्यू एच और K V A H. K V H और के डब्ल्यू एच में थोड़ा सा अंतर होता है, के डब्ल्यू एच थोड़ा सा आपका कम होगा और के वी ए एच थोड़ा आपका ज़्यादा होगा। दोस्तों मैं इसके डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, के डब्ल्यू एच और के वी ए एच और के वी ए आर एच के ऊपर मैं डिटेल वीडियो बना चुका हूँ, आपने नहीं देखा है तो दोस्तों आप देख लीजिएगा। दोस्तों dual source energy meter का मतलब क्या होता है? Dual source energy meter में आपका जो पावर आता है, जो पावर हाउस से पावर आता है, यूपीपीसीएल से जो पावर आता है, इसका भी के डब्ल्यू एच काउंट करेगा। और अगर आपके घर में जनरेटर लगा हुआ, ठीक है दोस्तों, इसमें जो आपका यूपीपीसीएल जो पावर आता है तो वो भी इसका के डब्ल्यू एच काउंट करेगा। और अगर आपके घर में डीजे लगा हुआ है, डीजल जनरेटर या फिर जनरेटर लगा हुआ है, उसका भी के डब्ल्यू एच ये काउंट करेगा। ठीक है, मतलब जब पावर आपका चलता रहेगा तो पावर का के डब्ल्यू एच काउंट करेगा कि कितना के डब्ल्यू एच हुआ। इसमें आपका के वी एच भी नापेगा, के वी ए आर एच भी नापेगा, के वी ए भी देखेगा, बहुत सारे इसमें फंक्शन होते हैं। दोस्तों मैं आपको इसमें बता दूं, इसमें जो रीडिंग आती है वो K W H, K V A H, K V A R H और आपका M D, K V A, K V A M D. तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये एडवांस लेवल का होता है, ये ओनली industry में ही यूज़ किए जाते हैं जो dual source energy meter होते हैं, क्योंकि वहाँ पर पावर भी प्लांट चलाना होता है और डीजे से भी प्लांट चलाना होता है। तो हमको दोनों की रीडिंग चाहिए होती है कि पावर से कितना हमारा के डब्ल्यू कंजप्शन हुआ और डीजे से कितना कंजप्शन हुआ। इसमें दोस्तों इसमें कर लेते हैं, यह जो dual source energy meter होता है ये एम्पियर बेस पर काम करता है। ठीक है, मतलब ये एम्पियर को काउंट करता है। ये जो के डब्ल्यू एच इसका आता है तो इसके तीनों फेस में दोस्तों ये 3 फेस पे काम करता है, आर वाई बी, ये तीन, ये तीन फेस पे काम करता है। जब इसमें तीनों फेस दे देंगे energy meter में तो इसके पर फेस में एक सीटी लगा होता है। ठीक है, जैसा आपका लोड होगा उस हिसाब से यहाँ पर सीटी लगाते हैं। मान लीजिए आपका लोड अगर 50 का है तो आपको पचास बटे पाँच का लगाना है। अगर आपका लोड 50 एम्पियर है या फिर 100 एम्पियर है तो आप सौ बटे पाँच का लगाएंगे। जैसा आपके घर का लोड है उस हिसाब से आप इसको लगा सकते हैं या फिर कंपनी में लगाते हैं। तो इसमें जो ये सीटी का रेशियो है उसमें इसमें डालना पड़ता है। दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको इसको डिटेल चीज़ बता दूंगा कि इसमें कैसे कैसे क्या करते हैं, आप कमेंट ज़रूर करिएगा। ठीक है, तो दोस्तों जो इसमें रीडिंग आता है ये एम्पियर बेस पर आता है। इसके हर फेस में एम्पियर लगा, सीटी लगा होता है। इस एम्पियर को काउंट करके फिर ये के डब्ल्यू एच को बनाता है, काउंट करता है। इसमें आपको डी जी का भी बता देगा कि कितना के डब्ल्यू एच खर्च हुआ, पावर का भी बता देगा कितना खर्च हुआ। और दोस्तों, इसमें आपको पर फेस में कितना वोल्टेज आ रहा है, फेस टू फेस कितना वोल्टेज आ रहा है, फेस टू न्यूट्रल कितना वोल्टेज आ रहा है, ये भी आपको दिखा देगा। और जो इसका रीडिंग होता है ये पूरा एक्यूरेट होता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। जो नॉर्मल digital meter आ रहे हैं इसमें भी सीटी लगा होता है, लेकिन इसके अंदर मीटर में ही इनबिल्ड होता है। ये छोटा सा सीटी होता है इसमें, क्योंकि इसमें ज़्यादा लोड नहीं होता है। यहाँ पर जो सीटी लग रहा है, यहाँ पर जो energy meter लग रहा है, यहाँ पर लोड ज़्यादा है, यहाँ पर लोड बहुत ज़्यादा है, तो इसलिए अलग से सीटी लगाते हैं। लेकिन जो हमारा डिजिटल energy meter है, इसके अंदर मीटर में ही सीटी लगा होता है जो एम्पियर को काउंट करता है। तो इसी बेस पर हमारा के वी एच की रीडिंग आती है। पहले के वी एच की रीडिंग में नहीं आती थी, अब के डब्ल्यू एच में पहले आता था, लेकिन अब के वी एच में भी रीडिंग आती है, दोनों रीडिंग आपको आती है। दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन बटन जरूर दबा दीजिएगा।